मंजिलों के हकदार वो नहीं हैं जिनके ख्वाब बड़े हैं, बल्कि वे हैं जो जिद पे अड़े हैं। अगर आपने दसवीं परीक्षा पास कर ली है तो हो जाइए तैयार। एसएससी एमटीएस के जरिए दे रहा है आपको सरकारी नौकरी पाने का सुनहरा मौका। एसएससी एमटीएस की बेहतर तैयारी कराने के लिए हम लेकर आए हैं श्योर सिलेक्शन बैच, जो आपके सिलेक्शन को हंड्रेड परसेंट सुनिश्चित करेगा। इस बैच में आपको अनुभवी शिक्षकों के माध्यम से क्लासेस कराई जाएंगी और किसी भी सब्जेक्ट में आपको कोई भी डाउट है तो उस टीचर के माध्यम से ही उस डाउट को क्लियर किया जाएगा। तो देरी किस बात की, आज ही डाउनलोड करें SSC MAKER का ऐप और ज्वाइन करें श्योर सिलेक्शन बैच।
नमस्कार दोस्तों, मैं विकास विश्वकर्मा, मैं आज आप सभी को स्वागत करता हूं अपने परिवार ऑनलाइन प्लेटफॉर्म SSC MAKER के प्लेटफॉर्म पर। भाई आज सब लोग जुड़ जाओ, आज का जो क्लास है वह आपका बेहतर होने वाला है। यहाँ आप यह भी कह सकते हैं एक चीज यहाँ पर आप लोग ये देखेंगे ना कि अगर कोई स्टूडेंट अगर नया होगा कोई बात नहीं, अगर कोई स्टूडेंट नया है तो आपको उसको घबराने की आवश्यकता नहीं, वो चीज़ें सीख जाएगा। आपको मैं बताऊं बेसिक से सिखाऊंगा, आपको एडवांस तक अच्छे से ले चलूंगा। कोई मैथमेटिक्स नहीं है ना तो रीजनिंग, ये हिंदी का सब्जेक्ट है तो हिंदी के तरीके से ही पढ़ना होगा, अच्छा कंटेंट देना होगा। तो मेरा विश्वास यही भाई आप सभी से रहता है कि चीज़ों को अच्छा करें, समझने का प्रयास करें। तो क्वेश्चन नंबर there ना करते हुए क्वेश्चन नंबर एक पे चलते हैं, देखते हैं ऐसा क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में अधिकांश बार या बार बार रिपीट किया गया है। क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर एक आपका ये कहता है कि आपका ये पूर्ण विराम का चिन्ह, ये समझना है कि ये पूर्ण विराम का चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। हाँ भाई किया जाता होगा, ये तो ऐसा नहीं है कि इसमें प्रयोग नहीं किया। तो आपका पूर्ण विराम का जो चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, अच्छी बात है, कहाँ किया जाता है ये तो नहीं पता है, लेकिन चलो पता करते हैं आज कि वो कहाँ किया जाता है। अगर मैं यहाँ पर लिख दूं, केवल का केवल लिख दूं यहाँ पर कि धर, जैसे आपने देखा होगा, जैसे ये क्या है आपका धरती गोल है, तो भाई ठीक है लिख देता हूं कि धरती जो है ये आपकी जो धरती होती है ये पृथ्वी है या धरती है, धरती गोल है, तो आपका क्या कहलाया, गोल है के बाद हम पूर्ण रूप से रुकेंगे, पूर्ण रूप से रुकेंगे तो हमारा क्या कहलाएगा, विराम चिन्ह कहलाएगा। यही आपका विराम चिन्ह है। तो आपको पता चल गया होगा इस्तेमाल, इसका इस्तेमाल कहां पर किया जाता है, वाक्य के अंत में। हाँ भाई मिल गया, पहले ही मिल गया आपको सभी को कि वाक्य के अंत में ही इस्तेमाल किया जाता है, पहले थोड़ी लगाया जाता है कि यहाँ पर आप लगा देंगे, ये लिखा हुआ है वाक्य के आरंभ में, तो ऐसा तो है नहीं, तो ये तो आपका गलत हो जाएगा। वाक्य के बीच में तो होता नहीं, आपको भी पता, कहीं नहीं भाई, कहीं नहीं कहीं तो किया जाएगा। अगर पृथ्वी गोल है तो कहीं नहीं तो कहीं तो किया जाएगा। तो आपका धरती गोल है, यही यही आपका क्या है, पूर्ण विराम है। ऑप्शन की तरफ गए, ए राइट है। हाँ सबके करेक्ट ऑप्शन आ रहे हैं, जरा सा गलती नहीं है, किसी भी कमेंट देने में कोई आपकी त्रुटि नहीं है। आपको भी पता चल गया कि पूर्ण विराम का इस्तेमाल जो है वह बेहतर रूप से कहां पर किया जाता है। Question number two, क्वेश्चन नंबर टू ये कह रहा है कि जो द है, हाँ तो द है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको डरना थोड़ी ना है द से। द और ध, धनुष वाला भी द दिया है, वर्ण है, कंठ है, दंत है, मूर्धा है या वुष्ट भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई पहचानते हैं अगर है तो क्या होने वाला है। कभी भी आपने अगर पढ़ा होगा तो ये एक तो होती है भाई, आपने देखा होगा क होता है, ख होता है, ये तो मैं बार बार बताता हूँ, क ख ग, साथ साथ में घ के बाद आपका अंग आता है, क होता है, च होता है, क चट तप होता है, क च ट त के बाद प होता है। यही होता है क च ट त प, कचट तप की लाइन होती है। तो हम यह कह सकते हैं कि इस त, इसका इस्तेमाल कहाँ गया। ये तो देखिए भाई आपका तो कंठ से बोला जाता है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए आप सभी को कि अगर ये बोला जाता है तो कहाँ से बोला जाता है, ये तो आपका कंठ से बोला जाता है। कंठ हो गया, फिर आपका तालु हो गया, तो कोई बात नहीं, कंठ हो गया, तालु हो गया। और कुछ होता है? हाँ भाई होता है, लेकिन आपको यही पकड़ना था द और ध कहाँ से बोला जाता है। तो आपको ज्यादा नहीं, च है भाई, च है, आपको पता चल गया कंठ, तालु, और आप मूर्धा भी कह सकते हैं, कोई भाई प्रभाव नहीं पड़ेगा, कोई मूर्धा, मूर्धा भी बोल सकते हैं आप। कंठ, तालु, मूर्धा, उसके बाद आपका दंत आता है, तो हम कह सकते थे ट ठ द, फिर उसके बाद आ, आ गया, क्या आ गया, कंठ, तालु, मूर्धा, उसके बाद दंत लिख दो भाई, दंत लिख दो आप, दंत मंजन करो या दंत केवल आप यहां पर लिख सकते हो, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो ये होता है कंठ होता है, तालु होता है भाई, मूर्धा होता है, दंत होता है। उसके बाद आ, अगर आप आगे बढ़ेंगे, आगे क्यों बढ़ेंगे तो आपको तो पता चल गया कि जो भी आएगा वो तो आपका दंत के माध्यम से ही बोला जाता है, क्योंकि दंत में कंठ हो गया, तालु हो गया, मूर्धा, उसके बाद दंत हो गया, त त हो गया, थ हो गया, द हो गया, ये तो इसी में मिलेगा ना, त थ ध म, ये तो इसी मिलेगा, त थ द जो भी होगा आपका यहीं पर मिलेगा, उसके बाहर तो नहीं मिलेगा। त थ द ध जो भी होगा सबके सब इसी के अंतर्गत पाए जाएंगे, इसके बाहर तो नहीं पाए जाएंगे। तो आप यह कह सकते थे, आप यह कह सकते थे कि जो हमारी ये लाइन है ना, ये जो हमारी लाइन है इसके माध्यम से ही बोली जाएगी और किसी से नहीं बोली जाएगी। कहीं अगर दंत है तो लगा दीजिए, ज्यादा दिमाग तो लगाना नहीं है कि आपकी कंठ हो गया, तालु हो गया, मूर्धा हो गया, दंत हो गया, ओष्ठ भी आगे आ जाएगा। अगर ओष्ठ लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, क्योंकि हमें जरूरत नहीं है, दंत से पहचानना था कि ये त की लाइन से ही बोली जाती है आपकी द और ध बोली जाएगी। अब आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर यहां पर थ्री है। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है, समझने का प्रयास करेंगे। देखिए हाँ भाई, आप लोगों का जो आंसर आया वो जबरदस्त तरीके से सही है, तो वो भी तो समझना पहले जरूरी होता है। अगर आपका एग्जाम देखिए करीब होता है तो पढ़ाने का प्रयास तो भी करता हूं कि चीजों को आपको समझा सकूं बेहतर रूप से, ताकि आपको अपने ही एग्जाम में समस्या उत्पन्न ना हो, इसलिए तो बताता हूं। तो चलिए देखते हैं आज तीसरा नंबर क्या कहता है कि ये उपेक्षा दिया है। हाँ दिया है तो कोई बात नहीं, डरना थोड़ी ना है। उपेक्षा शब्द का सही विलोम है।
क्या हो सकता है, इसे समझने का प्रयास करिए कि अगर ये उपेक्षा लिखा हुआ है तो इसका विलोम क्या होगा। परीक्षा, अपेक्षा, उत्प्रेक्षा और विच्छा दिया हुआ है, तो ठीक है, समझने का भाई देखो, आपको आप दिन रात कहते हैं जुगाड़ के लिए, भाई इसके लिए जुगाड़ मैं बता देता हूं। हालांकि जुगाड़ के लिए मैं बता देता हूं, कभी भी जुगाड़ आपको समझना है, अगर आपने कभी विलोम का जुगाड़ नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, आप इसके जुगाड़ पढ़ लीजिए भाई, इसके लिए जुगाड़ अपने पास होता है। विलोम की छोड़ के एग्जाम में नहीं आना है। अगर मान लीजिए ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कि अपेक्षा का क्या होगा, तो देखिए आप लोग राइट आंसर दे रहे हो, लेकिन एक बार आप जुगाड़ समझ लो कि जुगाड़ जो होगा वह कहाँ काम देगा, कैसे। एग्जाम में अगर मान लीजिए पच्चीस क्वेश्चन है, चौबीस कर लिए, आप सोचते हो कि ये विलोम को छोड़ दूं, छोड़ना नहीं है, उसके लिए भी जुगाड़ है अपने पास। क्या होता है, जैसा देखिए, जैसा ये जैसा होता है ना, ये जैसा शब्द होता है भाई, जैसा शब्द होगा वैसा विलोम होगा, जैसा शब्द होगा वैसा विलोम होगा। लो भाई वैसा विलोम होता है, ये बड़ा बड़ा लिख देता हूं, वैसा क्या होता है आपका विलोम होता है, तो ये आपका विलोम हो गया। तो जैसा शब्द वैसा, जैसा शब्द होगा वैसा विलोम होगा, तो जाहिर सी बातें हैं। तो आपको ढूंढ लो, अगर ऐसा मिलता है तो ठीक है, नहीं तो आपको तो पता ही है कि क्या होने वाला है। उत्प्रेक्षा के लिए पूछा जाए तो ये आप हमेशा याद करना कि अपेक्षा ही राइट होता है आप सभी को। हाँ, इसलिए इसको बताया हूं ताकि आप अपने ही एग्जाम में गलत ना करो। ये आपका देखिए बहुत नहीं काम करता, लेकिन निन्यानवे परसेंट आपका सही करता है, ये गलत भी नहीं करने देता। अगर आपको लगता है कि मैं छोड़ दूंगा तो इसका सहारा ले लेना, ये पास करा देता है, ये होता है इसका मतलब। अब आगे चलते हैं, हे आप परीक्षा क्यों दे दिया भाई, परीक्षा दिया हुआ है तो परीक्षा क्यों दिया है, परीक्षा दिया है तो अ लगा दीजिए भाई, अ लगा देंगे तो अपरीक्षा हो जाएगा, तो परीक्षा का विलोम हो जाएगा। इस चीज को भी ध्यान से देखेंगे आप सब, ऐसा ही होता है, हाँ ऐसा ही होता है भाई। आगे चलो आगे, क्वेश्चन नंबर फोर आ गया। फोर समझने का प्रयत्न करेंगे, समझने का भी प्रयास कराऊंगा, बताने का भी बताऊंगा कि आपको क्या होने वाला है। आज धैर्य रखेंगे आप लोग, जल्दबाजी करते हैं। मैं तो आपसे कभी नहीं बोला कि मुझे आपका तीन घंटा चाहिए, दो घंटे चाहिए, मुझे चौबीस घंटे में से केवल केवल एक घंटा ही चाहिए आपका, उससे ज्यादा नहीं चाहिए। कि सुख में कौन सी संज्ञा है, ये जो है सुख में कौन सी संज्ञा है ये बताना है। कोई बात नहीं, अगर संज्ञा नहीं पढ़ा है तो कोई बात नहीं, ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है या भाववाचक संज्ञा है, जातिवाचक है या द्रव्यवाचक संज्ञा है, कोई भी हो सकता है, आपको डाउट नहीं। हाँ राइट ऑप्शन आ रहा है तो इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है, ध्यान से देखेंगे ये व्यक्तिवाचक होता क्या है। जब भी ना किसी एक व्यक्ति वस्तु के लिए भाई, जब भी एक व्यक्ति, जब एक व्यक्ति, एक व्यक्ति के लिए भाई, एक व्यक्ति के लिए एक व्यक्ति के लिए या एक ही वस्तु के लिए किया जाए, किसी एक व्यक्ति के लिए या एक वस्तु के लिए कोई प्रभाव नहीं पड़ता, या एक वस्तु के लिए भाई साहब वस्तु के लिए विशेष हो बातें, किसी एक वस्तु के लिए विशेष हो बातें। चलो विशेष लिख देता हूं भाई, विशेष होना चाहिए, अलग नहीं होना चाहिए, किसी एक व्यक्ति के लिए हो या किसी विशेष के लिए हो, या वस्तु का नाम भी हो सकता है। तो आपको घबराना नहीं, आपने तो ऐसा ही पढ़ा था, उसे उसे मैं क्या बोलूंगा, उसे हम लोग बोलते हैं, बहुत प्यार से बोलते हैं व्यक्तिवाचक। भाई व्यक्तिवाचक को पढ़ना है तो ऐसा तो पढ़ना नहीं है। अगर आप हमसे पढ़ेंगे तो ऐसा थोड़ी पढ़ने देंगे आप सभी को कि किसी व्यक्ति के लिए या वस्तु के लिए विशेष जो भी हो उसे हम एक व्यक्तिवाचक, ऐसा नहीं पढ़ना है। पढ़ना क्या है मैं बताता हूँ। अगर आपको अगर पढ़ना ही है तो इसके लिए अपने पास देखिए ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, अपने पास इसका भी एक शॉर्ट जुगाड़ होता है, ट्रिक होता है, समझने का पहचान होता है, क्या हो सकता है वो ध्यान दें। दुनिया में अगर कोई चीज अकेला है, लो भाई अगर दुनिया है, ये आपकी कोई दुनिया है, मान लो दुनिया है, पूरी दुनिया तो बहुत बड़ी है, तो दुनिया में जो कुछ भी एक होगा, अकेला होगा, ये दुनिया में एक हो आपका व्यक्तिवाचक कहलाता है। परिभाषा यही खत्म हो जाता है, तो पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं पड़ा उसको। आप बोलेंगे कैसे, आप बोलेंगे कैसे दुनिया में जो भी एक हो वह आपका व्यक्तिवाचक कहलाता है। आप बोलेंगे कैसे, कोई बात नहीं, यहां पर एग्जाम्पल ले लेते हैं। अगर भारत अगर दुनिया में पांच हो तो आप भी बता दीजिए, नहीं दुनिया में एक ही है। हिमालय क्या है दुनिया में, क्या अलग अलग है? नहीं, हिमालय तो एक ही है भाई साहब। हिमालय जो है दुनिया में तो एक है, इसके अलावा तो हिमालय है ही नहीं। बात सही है। अगर गंगा की बात किया जाए, भैया गंगा जी तो भी दुनिया में एक ही है, अलग तो है नहीं। जो भी होगा दुनिया में एक रहेगा, वह आपका क्या कहलाएगा भाई? हमेशा आपने तो गीता पुराण भी देखा होगा, अगर आपने देखा होगा तो गीता होती है और पुराण होता है। भाई दुनिया में गीता तो एक ही है, उसके अलावा तो नहीं है। रामायण दुनिया में एक है, उसके अलावा तो है ही नहीं। जो भी दुनिया में एक हो, व्यक्तिवाचक परिभाषा आपका ये होना चाहिए, ना कि इसके हिसाब से आप जाएंगे। आपको इस चीज को समझना था। अब दुनिया में चाहे जो हो, अकेला होना चाहिए। ये भाववाचक क्या है? भाववाचक वही होता है जिसे आपको मान लीजिए भाववाचक पढ़ना है। भाववाचक अगर आपको पढ़ना है तो भाववाचक को परिभाषा नहीं करना है कि किसी को फीलिंग या भाव हो को, ऐसा नहीं, कुछ नहीं करना है आपको। सिर्फ आपको ना अपने ही आपको आपको अपने आंख से, ये आपका आंख होता है, ये आपके आंख से जो कुछ भी जो कुछ भी आपको दिखाई ना दे, ये आपके लिए आंख से नहीं दिखना चाहिए, आंख से नहीं दिखता। भाववाचक में आंख से नहीं दिखता भाई, बस नाम होता है। आपका परिभाषा खत्म। आप बोलेंगे कैसे भाई, बता देता हूं। आपको अपने आंख से नहीं दिखना चाहिए, बस उसका नाम होना चाहिए। आपका क्या कहलाएगा? भाववाचक कहलाएगा। आप कहेंगे कैसे? चलो भाई, अगर ये कोई है, मान लो कि अगर ये मिठास, मान लो मिठास को छोड़ भाई, मिठास वगैरह के छोड़ दो, अगर मैं बात करूं सिंपल में बात करूं कि अगर मान लीजिए आपने प्रेम वगैरह किया है, प्रेम, ये आप कहते हैं प्यार, प्रेम जो होता है, प्यार जो होता है, प्यार अंधा होता है भाई, अंधा होता है तो आंख से नहीं दिखता।
प्रेम अंधा होता है तो आंख से नहीं दिखता, लेकिन उसका नाम होता है। जब नाम हो और आंख से ना दिखे तो भाववाचक कहलाता है। और कुछ भी देख सकते हैं आप, मान लीजिए क्रोध की बात करते हैं, क्रोध की बात करते हैं तो क्रोध आंख से दिखता नहीं भाई, आंख से नहीं दिखता, बस केवल नाम होता है। क्या कहलाएगा आपका? सदैव के लिए भाववाचक कहलाएगा। और जो भी कुछ ऐसे होंगे, बचपन भी ले लेता हूं, चलो बचपन ले लिया भाई, बचपन जो होता है आंख से तो दिखता नहीं, बुढ़ापा जवानी सब आंख से दिखता नहीं, तो आंख से जब ना दिखे केवल नाम हो ना, वह आपका भाववाचक ही कहलाता है, इसके अलावा कुछ होता ही नहीं। चीजें समझ में आई? तो चलो ऐसा है, आपको ये भाव समझ में आ गया। तो ये सुख क्या है भाई, लो सुख लिख दिया, यहां पर भी मैंने सुख को लिख दिया। आपको आंख से सुख दिखाई देता है? मुझे तो नहीं दिखाई देता, केवल नाम होता है। जब नाम होता है तो आपका आपका भाववाचक कहलाएगा। चाहे दुख हो चाहे सुख हो, आंख से दिखता नहीं तो आप भाववाचक के साथ जा सकते हो, जरा से देरी नहीं है। हाँ, आप लोगों का आ गया करेक्ट ऑप्शन जो है बी ऑप्शन ही सही है। यहाँ जातिवाचक क्या होता है, इसमें पढ़ना पड़ेगा क्या? हाँ, जातिवाचक के लिए तो पढ़ना ही पड़ेगा आप सभी को। अगर जातिवाचक की परिभाषा पढ़ना है तो पढ़िए, कहीं से भी मिल सकता है आपको, लेकिन मेरे हिसाब से चलेंगे तो आपको जातिवाचक का परिभाषा मिलेगा। इसमें अलग जाति का बस बोध होता है। इसमें क्या होगा, हमेशा भी हमेशा अलग जो होगा ना, अलग जाति का, हर अलग अलग जाति का बोध होता है भाई, और कुछ नहीं होता। आपको अलग अलग जाति का नहीं भाई, अलग जाति का बस केवल बोध होता है। क्या कहलाएगा आपका? जातिवाचक कहलाएगा। आप कहेंगे कैसे, तो मैं भाई उसके भी लिख सकता हूं। आप बोलेंगे कैसे, तो उसके लिए भी लिखा जा सकता है, मेरे पास वो सारी चीजें होते हैं। अगर मैं बात करूं कि पेन, ये पेन की, ये आपके सामने पेन दिख रहा है, तो ये पेन कौन सी पेन आपको पता नहीं, ये आपका पेन है तो पेन भी तो एक प्रकार से जातिवाचक है, क्योंकि आपको इसको प्रॉपर नाम नहीं दिया गया है, अलग अलग बोध हो सकता है। रेनॉल्ट का पेन, पेन है या मोन्टेक्स का पेन है, पता ही ना है आपको, तो बता सकते हैं कि आप तो जातिवाचक हैं, आप में जातिवाचक का बोध मिल रहा है, कोई बात नहीं। अगर यहाँ पर मैं लिख दूं फूल लिख दूं, तो भाई ये भी तो पता नहीं है कि किस फूल का बात कर रहे हो, दुनिया में तो तमाम प्रकार के फूल है, पता नहीं किसकी बात कर रहे हो। हाँ, एक चीज और होता है, जैसे नदी की बात किया जाए, यहाँ पर नदी लिख दिया जाए तो आप कहेंगे कौन सी नदी, आपको जब पता ही ना हो तो आपका अलग जात का बोध हो तो आपका जातिवाचक कहलाएगा। ऐसे ही याद करना था और कुछ भी नहीं करना था। अगर पढ़ना है तो इस तरह से, अगर नहीं पढ़ना है तो आपके लिए कॉन्सेप्ट भी जुगाड़ है, ये सब सारी चीजें आपके लिए लाता हूं। ये द्रववाचक क्या होता है, क्या द्रववाचक भी पढ़ना पड़ेगा? नहीं भाई, द्रववाचक नहीं पढ़ना हुआ है। जो चीजें आपके लिक्विड फॉर्म में रहेंगे या फिर द्रव के फॉर्म में रहेंगे भैया, वही आपका क्या कहलाता है, द्रववाचक कहलाएगा। आप कहेंगे कैसे? ये आपका तेल होता है तो द्रव के अंतर्गत आएगा, हाँ भाई आता है। पानी जो होता है वो भी तो इसी के अंतर्गत आएगा, हाँ आएगा। इसके अलावा कुछ भी नहीं आएगा। आप कहेंगे और क्या होगा, लो भाई चांदी भी होता है इसके अंतर्गत, और कुछ नहीं होता। लोहा भी लिख सकते हो, इसी में आएगा, क्योंकि ये तो सारी चीजें द्रव होते हैं ना। और कुछ होगा क्या? हाँ भाई पेट्रोल अगर लेते होंगे आप, पेट्रोल भी इसी के अंतर्गत आएगा। ये सब तमाम चीजें जो होते हैं, ये सारे के सारे चीजें आपके द्रववाचक के अंतर्गत आते हैं। राइट ऑप्शन की बात की जाए तो भाववाचक ही मात्र एक ऐसा ऑप्शन है जो आपका सही है। हाँ सही है, जरा सा गलती नहीं है। आपको समझाने का मैं भी तो चाहता मैं भी तो चाहता कि चलो भाई आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर जो बताया भाववाचक ऐसे बता के आगे चलते हैं, लेकिन रिजल्ट क्या आता, जीरो आता, क्योंकि हमें चीजें समझना भी था, आवश्यकता भी थी, चीजों को भी समझ में आया। अब आ गया चीजें। क्वेश्चन नंबर फाइव ये कह रहा है कि किस विकल्प, ठीक है भाई आप दे रहे हो कोई बात नहीं, किस विकल्प में संज्ञा शब्द नहीं है, किस विकल्प में संज्ञा शब्द है ही नहीं, मना किया हुआ है भाई आपको ना, ये मना किया है तो जाहिर सी बात है संज्ञा नहीं हो तो कुछ और रहा होगा। हाँ है, देखो अगर संज्ञा की परिभाषा नहीं पढ़ा, ठीक है कोई बात नहीं, अगर आपने अपने जीवन काल में संज्ञा का परिभाषा नहीं पढ़ा कोई बात नहीं। संज्ञा ये नहीं पढ़ना है किसी जा किसी व्यक्ति वस्तु स्थान के नाम को हम संज्ञा कहते हैं, नहीं भाई ऐसा नहीं पढ़ना है। पढ़ना क्या है मैं बताता हूँ। पढ़ना क्या है आपको, आपको टीचर थोड़ी बनना है, आपको तो एक नौकरी लेना है, तो आपको पढ़ाने के लिए डिटेल्स थोड़ी चाहिए, किसी को जानकारी नहीं देना, आपका अपना काम निकालना चाहिए और वही होना भी चाहिए। तो ये संज्ञा क्या होता है, तो संज्ञा के परिभाषा नहीं पढ़ना है कि आपको दुनिया में जो कुछ भी हो जिसका कोई नाम है, भाई दुनिया में कोई चीज है, कोई भी हो भाई दुनिया में अगर कोई है, कोई भाई साहब दुनिया में अगर कोई है उसका कोई नाम है, उसका कोई नाम है भाई, अगर दुनिया में कोई है, अगर मान लीजिए कोई दुनिया, अगर ये अगर कोई संज्ञा के लिए आपको कुछ नहीं करना है, दुनिया में जिसका कोई नाम है, मत पढ़ो ना, ऐसे भी मत पढ़ो अगर कंफ्यूजन हो रहा है तो। अगर दुनिया में जिसका नाम है वो आपका संज्ञा है, जिसका नाम उसका संज्ञा, भाई लो लिख दिया जिसका नाम वह संज्ञा। भाई यही होता है कि दुनिया में जिसका कोई नाम रहेगा वह आपका संज्ञा रहेगा, परिभाषा आपका खत्म हो गया। आप कहेंगे कैसे, अगर पहाड़ है उसका नाम है, फूल है उसका नाम है, कमल है उसका नाम है, पेन है उसका नाम है, जो भी है घर है उसका नाम है, आपका नाम खुद हो सकता है। तो आपका जब भी नाम का बोध नहीं, इसमें कुछ नहीं पढ़ना है, सिर्फ संज्ञा। दुनिया में जो भी जिसका कोई नाम है, जिसका कोई नाम है, जिसका नाम हो वह संज्ञा है, परिभाषा खत्म। अब देखते हैं क्या है। मेला है भाई, मेला तो नाम है आपका, कोई बात नहीं। भीड़ है, भीड़ तो भाई उसका नाम है, तो आप तो संज्ञा हो। जवान क्या है भाई, संज्ञा हो, आपका नाम है। आप क्या है, आप किसी प्रकार का थोड़ी ना है, तो आप डी ऑप्शन। हाँ सबके सब सब भाई आप लोग ऑप्शन तो भाई आप लोग चालाक लड़के हो, मुझे मालूम है, चालाक स्टूडेंट हमारे जो इतने भी जितने भी विद्यार्थी यहाँ पर हैं सबके सब चालाक हैं, ये तो मुझे पता है, क्योंकि उनको मालूम है कि इनका आंसर ये हो सकता है, लेकिन परिभाषा नहीं पढ़ना था, परिभाषा आपको ऐसे पढ़ना था, इस चीज को भी ध्यान देना था। हाँ आप क्या है, अगर आप है तो आप भाई एक चीज हो सकता है, आप अगर पढ़ेंगे तो आपका सर्वनाम हो सकता है, यही आपका सर्वनाम है और कुछ भी नहीं। अगर सर्वनाम की बात किया जाए तो सर्वनाम में आपका आप आ जाता है, इस चीज को भी विशेष ध्यान देंगे आप सब। चलो ऑप्शन की बात किया जाए, हाँ भाई डी ऑप्शन ही राइट था, ऐसे करके आगे भी बढ़ सकता हूं, अब नहीं रुकना है। तो अब चलते हैं।
यहां पर क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि जिस भाई निम्न शब्दों में से विदेश शब्द को पहचानिए। भाई विदेश का कोई शब्द है या विदेश बोलिए या विदेशी बोलिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। निम्न शब्दों में से विदेश शब्द को पहचानिए। ग्लास, अचल, आश्चर्य और छाता दिया हुआ है। हाँ आ रहा है, आप सभी का ऑप्शन आ रहा है, ए ही आ रहा है, मुझे भी पता है उस चीज ए ही होगा भाई, गलत नहीं करिए, ए ही होगा। आपसे पूछा जाए क्यों भाई, अगर ए होगा तो क्यों भाई? ये देखिए, ये विदेश क्या होता है उसे समझने का प्रयास करिए, विदेशी शब्द क्या होता है उसे समझने का प्रयास। ऐसी कोई भाषा है, ऐसी कोई भाषा है जिसका इस्तेमाल हम अपने देश में करते हैं, आम बोलचाल भाषा में करते हैं, परंतु वह तो आए विदेश से हैं। ऐसे शब्द हैं जो दूसरे देश के शब्द हैं, परंतु इस्तेमाल के लिए मैं तो अपने भाषा में इस्तेमाल कर रहा हूं, आम चाल बोल भाषा में, तो आप तो उन्हें विदेशी कहेंगे। तो आप पूछेंगे कैसे, तो आपको ये पता चल गया कि विदेशी, मैं यहाँ पर इलाज हमेशा लेके चलता हूँ क्योंकि पूछा जाता है इलाज जो होता है ये तो अरबी भाषा का शब्द है, ये तो आपका अरबी भाषा का शब्द है, आपका तोप हो गया, ये तो आपका तुर्की का है। भाई जब ये शब्द आपके शब्द जो होंगे ये विदेश के शब्द तो हैं। अगर आप जाएंगे टिकट लेने, ये टिकट जो मिलता है आपके लिए, ये तो आपका इंग्लिश का है भाई, इंग्लिश के शब्द हैं, ये तो आपके इंग्लिश के शब्द हो गए। तो यही पूछा जो विदेश के शब्द हैं, तो परंतु मैं इस्तेमाल करने के लिए हम ही लोग तो इस्तेमाल करते हैं बोलने में, बा, बात करने में। तो आप यह कह सकते थे ग्लास जो है आपका इंग्लिश है, यही एक ऐसा मात्र है जो आपका ए ऑप्शन पे छुपा था, यह विदेशी शब्द है भाई, विदेशी शब्द, बाकी सबके सब गलत है। क्वेश्चन नंबर सेवन आ गया, क्वेश्चन नंबर सेवन आ गया, क्या कह रहा है कि वे स्वर जिनके उच्चारण में, ठीक है भाई, वे सब स्वर जिनके उच्चारण में ह्रस्व स्वर से दो गुना, ह्रस्व स्वर से दो गुना समय लगता है, उसे क्या कहते हैं या क्या कहलाता है। आपने सोचेंगे कि ये ह्रस्व क्या होता है, भाई ह्रस्व का दूसरा नाम लघु होता है, लिख देता हूं, अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो आपके लिए लिख देता हूं कि ये ह्रस्व का मतलब होता है दूसरा नाम लघु होता है। और लघु में तो दो ही चीजें बोली भाई, इसमें एक तो चार ही चीजें बोली जाती हैं। आप बोलेंगे कैसे, एक तो स्वर होता है, स्वर की संख्या कितनी होती है, ग्यारह होती है, आपको पता होना चाहिए कि स्वर की संख्या ग्यारह होती है। लघु है तो इसमें छोटा अ, छोटा ई, छोटा उ और री बोला जाता है, यही है जिसमें एक आपको एक बार समय लगता है, यही है ह्रस्व है या लघु है, इसे बोलने में एक बार समय लगता है। मतलब कि आप यह कह सकते हैं तो आपकी आंख की जो पलक है एक बार झपकने में जितना समय लगे, एक बार झपकने में जितना समय लगे वो आपका लघु कहलाती है। तो जाहिर सी बात यह है जहां दो बार झपकेगा भाई आपका, ये दो बार हो जाएगा। तो ये आपका पता चल गया कि जब ये ग्यारह होता है स्वर, जब स्वर आपका ग्यारह होता है, चार तो मैंने लिख दिया है, स्वर आपका ग्यारह होता है, चार तो हमने लिख दिया है, आपका दीर्घ जो बचा है यानी कि सात ही बचा होगा, क्योंकि इसमें बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ, ये सब तो इसी में आएंगे ना। तो यही कह रहा है कि ह्रस्व स्वर से दो गुना समय लगता है तो उसे क्या बोलेंगे, उसे क्या बोलेंगे। तो इसमें तो एक गुना समय लग रहा था भाई, एक गुना हो रहा था, अब इसमें हमको लग रहा है इसमें तो भाई दो गुना होना चाहिए, दो गुना होना चाहिए, तो दो गुना होगा तो दीर्घ होगा। आपको पता चल गया कि जो सेवन का करेक्ट ऑप्शन है वह कौन सा होगा। दीर्घ के लिए आपको पढ़ना नहीं है, दिमाग देखिए लिखने का टाइम इतना थोड़ी होता है आपको, आपको मालूम है स्वर ग्यारह होता है, चार मैंने लिखा हुआ है लघु के लिए, जो बच जाता है आपका क्या कहलाता है, हमेशा के लिए दीर्घ कहलाता है। तो पलक एक बार झपकने में जो एक समय लगता है वो आपका लघु कहलाएगा, पलक आपको दो बार झपकने में जितना समय लगे दीर्घ कहलाएगा, यानी कि दो गुना समय लगेगा। तो आप दीर्घ के साथ जा सकते हैं। हाँ सही है, आप लोगों का सही है। तो ये प्लूत कहाँ से आ गया भाई, प्लूत कहाँ से आ गया? प्लूत का कुछ होता थोड़ी ना है, प्लूत से डरना थोड़ी ना है आप सभी को। प्लूत का एक सिंबल होता है, एक साइन होता है, वो सांप के आकार का रहता है, आप कह सकते हैं यस के आकार का होता है, मतलब तो एक ही है। तो आप कहेंगे इसका यूज कहाँ होता है, तो आपने भी बोला होगा भैया ओम बोला होगा, चलो लिख देता हूं कहीं ओम। अगर आपने कभी जीवन में ओम बोला हुआ है तो ओम को लंबा सा खींच के बोला जाता है, ओम ऐसे बोला जाता है। तो जब भी ओम बोला जाएगा तो इस चिन्ह का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें पलक झपकने में तीन बार समय लगता है। अभी कभी पूछ दिया जाए, यहाँ पर दूसरा हटा दिया जाए, दो गुना हटा दिया जाए और पूछा जाए तीन गुना समय किसमें लगता है, तो भैया ओम में ही लगेगा। तो आपका ऑप्शन प्लूत के लिए जा सकते थे, लेकिन आपको पूछा था दो गुना, दीर्घ आपका राइट है। सबके सब स्टूडेंट, हमारे सभी विद्यार्थियों का यहाँ पर जबरदस्त तरीके से आंसर आया है, एकदम सही हो सबके सब भाई, एकदम सबके सब सही हो। क्वेश्चन नंबर आठ क्या कहता है कि अखबार जो है, अखबार, हाँ अखबार हो सकता है, अखबार किस भाषा का शब्द है? एक तो अरबी, फारसी, चीनी और उर्दू दे दिया। भाई उर्दू जब दे दिया तो आपको मालूम होना चाहिए ये उर्दू क्यों देता है, उर्दू तो कहीं से भाई, ये तो खुद अपने में गड़बड़ है आपका, ये तो इसका भाई इसका करेक्टर खुद गड़बड़ है। क्यों? ये तो तुर्की भाषा का शब्द है, ये तो बेचारा जो है अगर कोई तुर्की भाषा का शब्द होगा जहां से तुर्की बोली जाती होगी तो वह तो आपका इसके अंतर्गत आता है, ये तो कट गया क्योंकि पूछा है अखबार कहाँ का है, तो अखबार तो, तो है ही नहीं वहां का। और क्या हो सकता है, तो और क्या हो सकता है, सिर्फ है चीनी। क्या होता है भाई, चीनी वही चीन, चाइना वाली चीनी होती है। तो जो हम लोग यहाँ पर चीनी अपने चाय वगैरह में इस्तेमाल करते हैं, तो ये तो चीनी आपका क्या होगा, चीनी भाषा या चाइना भाषा का शब्द है। आपने एक चीज और देखा होगा, अगर एक चीज आपने देखा होगा तो मोमोज खाते हैं बहुत लोग, भाई मोमोज खाना पसंद करते हैं, हाँ तो खाना भी चाहिए। जो मोमोज भी होगा वो भी कहाँ का होगा, यहीं का होगा। एक तो होता है भाई तूफान होता है, एक तो आपका तूफान होता है, तो लो लिख दिया तूफान जो होगा। ये सब कुछ इंपॉर्टेंट होते हैं जो आपके एग्जाम में परेशान करते हैं। तूफान भी आपका चीन का है।
फारसी के लिए कोई है क्या? हाँ, फारसी के लिए भी शब्द है अपने पास कि अगर फारसी कोई शब्द है, अगर फारसी के बारे में कहना चाहता है तो एक ही चीज हो सकता है। एक तो आप अफसोस करते हैं, इसे मैं पहले लिखता हूं क्योंकि अफसोस जो होता है आपके एग्जाम में बार बार रिपीट किया गया है। अफसोस के अलावा कुछ होगा या कुछ ऐसे ही होता है? भाई नहीं होता तो जरूर है। आप बोलेंगे कैसे, तो अफसोस हो गया, और आप इसे अफसोस बहादुर वगैरह भी बोल सकते हैं, कुछ भी बोलिए, इसमें आएगा ही आएगा। अरबी क्या है फिर? अरबी क्या है? अरबी वही है जो अभी पीछे आपको बताया भाई, इलाज कराएंगे, इलाज जो होता है, इलाज जो आप कराएंगे वह कहाँ कराएंगे भाई? अरब की भाषा का शब्द है, ये अरब भाषा का शब्द है। साथ साथ आपको ये भी पता चलना चाहिए कि और क्या हो सकता है। तो भाई आपको ये भी मालूम है कि जो इलाज होता है, जो इलाज होता है साथ साथ अगर जिला है तो ये भी तो आपका होगा, इसी के अंतर्गत ही आएगा। सबके सब करेक्ट ऑप्शन हो। पूछा था अखबार कहाँ का है, अखबार पूछा हुआ है, तो भाई अखबार जो है ना, ये यहाँ पर कुछ लिख सकते हो, अगर लिखना एक मन है तो आपका लिख सकते हो, अखबार लिख दो भाई, अखबार लिख दो तो आपका अखबार फारसी राइट ऑप्शन है। हम्म, सबका सब एकदम सही तरीके से भाई। हाँ, आज देखो क्या होता है, जब आपका ही एग्जाम आपके करीब होता है तो थोड़ी चीजें मैं भी सोचता हूं कि आपको कुछ कंटेंट ऐसा दे दूं कि आपको एग्जाम में दे के आंसर देना है। ये सब देखिए इंपॉर्टेंट है, ये आपके कुछ बेहतर होते हैं जो आपके एग्जाम में ना रिपीट किए जाते हैं। हालांकि तमाम होता है, तमाम तो पढ़ना नहीं है, तमाम नहीं पढ़ना है आपको, वो पढ़ना है जो आपके काम का हो। क्वेश्चन नंबर नाइन आ गया कि नायिका में कौन सी संधि है। ये संधि क्यों आता है भाई? संधि इसीलिए आता है ताकि आपको एग्जाम में गलती ना करो। समझाने का प्रयास करता हूं ताकि चीजें यहीं पर समझ में आ जाएं, एग्जाम में जाते ही गलती आपसे ना हो। तो आप कहेंगे नायिका, हाँ नायिका को लिख लीजिए भैया, नायिका को तोड़ना चाहते हैं तो नायिका को तोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अगर मैं नए प्लस ईका में तोड़ दूं भाई, नए प्लस ईका में तोड़ दूं तो ये हमारा तो भाई कहलाएगा नायिका कहला जाएगा, तो नायिका में कन्वर्ट हो जाता है और कुछ नहीं होता इसके लिए। ये अगर नायिका में कन्वर्ट करना है तो नए प्लस इका में इसको विभक्त कर दीजिए, तोड़ दीजिए। तो इसमें से ज्यादा कुछ आपको मिलता नहीं, इसके लिए मैं अभी जुगाड़ भी बताऊंगा ये इसके लिए है क्या। तो देखो नए प्लस इका में इसको तोड़ा, फिर इसमें मिला क्या आपको, एक तो भाई देखो अब इसका विग्रह आप नहीं करना चाहते हो तो एक तो अ मिलता है, एक तो अ ए ये सब मिलता रहता है भाई, ये सब हमेशा ना, ये ए औ ये हमेशा मिलता रहता है, तो इसमें कुछ करना थोड़ी ना है। ये आपको परेशान करेगा तो कुछ मत करिए, इसके लिए अपने पास जुगाड़ है। आप बोलेंगे इसके लिए जुगाड़, हाँ भाई इसके लिए जुगाड़ है। अगर अधिकांश सर आपके एग्जाम में सही करना है, लगभग नब्बे परसेंट चीजें सही करना है, आपको जुगाड़ ये पता है तब तो आप ये कर सकते हैं भाई। अगर आपको ये पता है तो आप ये कर सकते हो, जरा सा भी गलती नहीं करेंगे। लेकिन एक चीज आप जानते रहिए, निन्यानवे परसेंट तभी सही होगा जब आप इसके साथ लगभग चीजें तीन अक्षर का, भाई ये ज्यादातर ना तीन अक्षर का ही होता है, ये तीन अक्षर का होता है।
ये इसके लिए जुगाड़ है, स्पेशल जुगाड़ आप ही लोगों के लाता हूं कि आप दिन रात बोलते हो सर जुगाड़ नहीं लाते हो, भाई जुगाड़ यही लाते हो। अधिकांश सर जो शब्द रहेगा वह आपका तीन अक्षर का होता है, और जब तीन अक्षर का किसमें होता है, तीन अक्षर का आपका उसमें होता है। ये अयादि जो है, ये आपका अयादि जो है, ये लिख देता हूं यहां आ, यहां पर लिख देता हूं कि अयादि, अयादि जो है ना, इसमें अधिकांशतर चीजें तीन अक्षर का होता है। तो आप कहेंगे कौन कौन सा हो सकता है, तो मुझे पता नहीं भाई, चलो कोई बात नहीं। तो आपको यहां पर देखना है कि करना क्या है, हमेशा तीन अक्षर के। अपने एक नाम सुना होगा भाई, नयन सुना होगा, हाँ नयन सुना है, शयन सुना है, ये सब तीन ही अक्षर के तो हैं। पावक हो गया, पावक भी लिख दिया, ये सब तीन ही अक्षर के तो हैं। जब भी आपको तीन अक्षर के दिखाई दे तो लगा के चले आना, अयादि लगभग सही हो जाता है। ये आपके लिए था। कॉन्सेप्ट तो आप पढ़ ही रहे हो, कॉन्सेप्ट तो आप पढ़ ही रहे हो, सब चीजों को भी विशेष ध्यान देंगे। आप आएंगे क्वेश्चन नंबर दस पे। कानन का पर्यायवाची शब्द है, कानन का पर्यायवाची शब्द है। हाँ हो सकता है, आपको टेंशन थोड़ी लेना है कि पुष्प विहित वन इनमें से कोई नहीं भाई, इनमें से तो एक है, आप तो कट जाओ, आप तो कट जाओ। अब कानन में क्या क्या हो सकता है उसे भी समझना हमें लिए जरूरी होता है। एक तो भाई देखो इंपॉर्टेंट जो होता है वही लिखूंगा। एक तो होता है अरण्य होता है, चलो भाई अरण्य लिख दिया। और कुछ होता है क्या? हाँ भाई अगर जंगल भी कहीं लिखा हुआ ना, अगर जंगल है तो जंगल भी तो आपका इसी के अंतर्गत आता है। और कुछ होगा क्या? हाँ होता है भाई, अगर पूछा जाए कभी भी गलती से कि और क्या होगा, तो देखिए विपिन भी होता है, विपिन भी होता है और कांतार भी होता है। तो आपको उतना पढ़ना नहीं डिटेल में, ये अधिकांशतर एग्जाम में फंसा देता है। तो अगर पूछा है शब्द है तो इसमें से शब्द होगा कोई ना कोई, भाई इसमें से यही शब्द निकल के आएगा कि जो ये वन है, तो आप वन भी लिखना चाहते हो तो वन भी लिख सकते हो, जरा सा भी टेंशन नहीं लेना है। ये होता है। तो ऐसे भी इंपॉर्टेंट कुछ होते हैं जिसे आप जरूरी होता है नोट करना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह ये कह रहा है कि डिबिया शब्द में मूल शब्द का प्रत्यय, वह प्रत्यय का भाई प्रत्यय को अलग करना है, अलग अलग कीजिए भाई, कर देता हूं कोई बात नहीं। अगर इसे डिबिया में प्रत्यय क्या होता है, अगर किसी ने कोई प्रत्यय नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, प्रत्यय नहीं पढ़ा तो भाई अच्छी बात है, क्योंकि मैं प्रत्यय के लिए स्पेशल जुगाड़ लेकर आता हूं आप ही लोगों के लिए। आप बोलेंगे कैसे, देखिए होता क्या है मैं बताता हूं। प्रत्यय के लिए आपको हमेशा मूल शब्द पकड़ना है, उसके पीछे जो कुछ बच जाए, उसके पीछे जो कुछ भी बच जाए आपका क्या कहलाएगा। लो पीछे जो भी बच जाए ना आपका प्रत्यय कहलाता है। ये आपका ये परिभाषा बोलिए, जुगाड़ बोलिए, कंसेप्ट बोलिए, जो जीवन में कभी गलती नहीं करने देगा। तो पकड़ते हैं भाई कोई ऐसा है, हाँ डिबिया है भाई, चलो डिबिया लिख दिया, यहाँ पर डिबिया लिखा हुआ था, यहाँ पर डिबिया लिख दिया। इसे देखिए अगर तोड़ेंगे तो मूल शब्द आपको क्या मिलेगा भाई, डिब्बा तो मिलेगा। जब भी डिब्बा होगा तभी तो डिबिया बनेगी बेचारी। ये डिब्बा होता है प्लस ईया होता है। आप कहेंगे ईया कहां से आ गया, कोई बात नहीं मैं बताता हूं ईया कहां से आ गया।
ये आपका डिब्बा जो है तो ये तो मूल है, लेकिन डिबिया में, डिबिया में ये आपका जो डिबिया लिखा है इसमें आपका बड़े की मात्रा है कि छोटी की मात्रा है? नहीं, आपका इसमें छोटी की मात्रा है, तो भाई छोटी की मात्रा लगाना थोड़ी नहीं भूलेंगे। तो यही है आपका ईया, यही प्रत्यय है आपका, डिब्बा प्लस ईया में तुड़ गया। प्रत्यय पूछा जाए डिबिया में क्या है तो ये है, मूल शब्द पूछा जाए क्या है तो ये है। इस चीज को भी ध्यान से देखेंगे आप सब, गलती जरा सा भी नहीं होगा। अगर कहीं लिखा है ऐसा तो भी लगा सकते हो, आपसे पूछा जाए तो ये ऑप्शन का राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, सबको समझ में आ गया? हाँ भाई सबको समझ में आ गया। मुझे भी उम्मीद है कि सारी चीजें आपको समझ में आ रहा होगा, इसलिए तो तुम्हें आराम से चलता हूं ताकि चीजें को समझा सकूं आपको। नीरस में कौन सा समास है? हाँ, अगर आपने समास नहीं पढ़ा तो अच्छी बात है, कोई बात नहीं, घबराना थोड़ी ना है उसके लिए कि आपको समास देख के आपको समझा। समास के लिए स्पेशल मेरे पास एक होता है, उसके लिए मैं आराम से बताऊंगा, ज्यादा उसमें घबराना नहीं है। अगर ये समास के लिए आपको पकड़ना है ना, तो इसमें अव्ययी भाव की अगर पहचान करनी है तो इसमें प्रथम पद जो होता है, ये प्रथम पद जो होता है, प्रथम पद प्रधान होता है भाई। लो प्रधान है होता है। आप बोलेंगे ये प्रधान क्या होता है भाई? प्रधान होता है मूल शब्द, उसका प्रधान ही होगा और कुछ भी नहीं हो सकता। और कुछ होगा क्या? हाँ हो सकता है, एक चीज और इसमें होगा। एक तो पहला पद हमेशा छोटा होता है, जुगाड़ आ गया भाई आपका, जुगाड़ कहते हो कि इसमें पहला पद जो होता है, पहला पद जो होता है छोटा होता है, छोटा होता है, छोटा है। तो आप छोटा होता है, छोटा है वो आप समझ लीजिएगा। और इसमें कुछ होता है क्या? हो, होता है भाई, अगर आपको और जुगाड़ चाहिए तो लो, इसमें उपसर्ग होता है, उपसर्ग होता है तो आप कहेंगे कैसे, तो मैं लिख देता हूं, आपने भी देखा होगा। एक तो होता आजीवन होता है, ये आजीवन होता है, ये आपका आजीवन में कभी पूछा जाए समास कौन सा है तो कुछ नहीं करना है, मैं बोला उपसर्ग होता है। आपको जीवन क्या है, मूल शब्द है, आ क्या है आपका उपसर्ग है और कुछ भी नहीं है। तो आप ऐसे भी पकड़ सकते हो, उपसर्ग लगा के डायरेक्ट पकड़ सकते हो। एक चीज और इसमें विशेष ध्यान देंगे कि एक तरह का कंफ्यूज नहीं होना है, एक तरह का, एक तरह का दो शब्द होता है, एक तरह का का एक तरह दो शब्द होता है भाई, एक तरह दो शब्द होता है। ऐसे भी लिख सकते हो कि एक तरह एक आपका एक तरह दो शब्द होते हैं या एक तरह के दो शब्द, कोई फर्क नहीं पड़ना, समझने के लिए बता रहा हूं कैसे होने वाला है, वो चीज ध्यान देंगे। जैसे कि कहीं अगर लिख दिया जाए कि रात लिखा हुआ है, साथ में फिर रात लिख दिया जाए, कोई बात नहीं भाई, एक तरह के दो शब्द होते हैं, एक तरह के दो शब्द, हाँ भाई हैं, तब भी अव्ययी भाव होगा। अगर यहाँ पर दिन लिखा हुआ है, साथ में फिर दिन लिख गया है, तो कोई बात नहीं, आपका तब भी दिन, तब भी दिन, आपका एक तरह के दो शब्द क्या कहलाएंगे, आपका हमेशा के लिए अव्ययी भाव कहलाएंगे। पूछा है आपका इसमें क्या नीरस में क्या है, हाँ भाई नीरस आपको लिख लो, अगर आपको नहीं समझ में आया तो नीरस यहाँ पर लिख लो, नीरस लिख दिया।
नीरस लिखने के बाद आपको मैं बताया कि अगर इतना नहीं पढ़ना है डिटेल में कोई बात नहीं, उपसर्ग है आपके लिए, उपसर्ग आपके लिए जिंदाबाद है। उपसर्ग यही कहता है कि मूल शब्द की पहचान करो, तो रस जो होता है मूल शब्द है, आगे क्या लगा है, नी लगा है, ये तो उपसर्ग है भाई, ये तो उपसर्ग है। उपसर्ग यही कहता है कि अब भाई बाप हमेशा सही होता है। इस चीज को भी विशेष ध्यान देंगे आप सब। ये तत्पुरुष क्या होता है? तत्पुरुष में भाई कारक चिन्हों का लोप होता है, इसमें कारक चिन्ह का लोप होगा, द्वंद्व में दोनों पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं। ये बहुब्री क्या होता है? बहुब्री तो भाई यही होता है कि हमेशा कभी भी ना आपको इसमें दोनों के दोनों पद जो होते हैं अप्रधान होते हैं। दोनों के दोनों पद क्या होते हैं भाई, ये अप्रधान होता है। दोनों के दोनों पद क्या होते हैं, अप्रधान होता है। तो आप बोलेंगे अप्रधान का मतलब क्या होता है, अगर नहीं समझ में आता तो कोई बात नहीं, तीसरा अर्थ निकलता है, तीसरा अर्थ निकलेगा। तीसरा अर्थ इसका इसलिए निकलता है जैसे कि अगर मान लीजिए कोई आपने अभी सुना होगा, जैसे आप बात कहीं से करना चाहते हैं तो त्रिनेत्र को ले लीजिए भाई, त्रिनेत्र किसका होता है, शिव जी के होते हैं, तीसरा अर्थ निकल गया। कमल हो गया, पंकज के लिए कमल कीचड़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है, बात मूल के लिए बात किया जाए तो आपका फिर कमल के लिए बात किया जाएगा। जब भी तीसरा अर्थ निकले और नहीं याद होता तो कोई बात नहीं, भूल जाइए। बहुब्री नाम की कोई चीज होती है, मैं बता देता हूँ बहुब्री क्या होता है। अगर आपको कहीं आपको अगर पर्यायवाची दिख जाए, अगर आपको कहीं गलती से पर्यायवाची दिख जाए या भगवान का नाम दिख जाए, मोस्टली भगवान, भगवान भाई देखो ऐसा नहीं है दशानंद के लिए, रावण के लिए, हाँ वो भी होगा आपका बहुब्री होगा, लेकिन वो भगवान थोड़ी ना है। तो ये ज्यादातर अगर भगवान या पर्यायवाची के नाम दिख जाए बहुब्री होता है और कुछ भी नहीं होता। इस चीज को भी विशेष ध्यान देंगे आप सब। अब आगे चलो, क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कहता है कि काम काज में कोरा होना। लो भाई, अगर कोई काम काज में कोरा होना का अर्थ क्या है, काम न करना, या आप कह सकते हैं कार्य काम को समाप्त करना। ठीक है भाई, काम पूरा न करना, काम न जानना, ऐसा तो है ही नहीं भैया, कोई काम वगैरह नहीं। देखिए होता क्या है इसमें जब भी जिक्र किया जाता है तो आपका काम न करना, भाई अगर काम नहीं करना तो आप थोड़ी कहेंगे काम है। अगर कोई ऐसा नया बच्चा है, मतलब मेरे पास मैकेनिक हूँ, मैं मैकेनिक हूँ, मेरे पास शॉप बहुत बड़ा है, मतलब कि गाड़ी मोटर की दुकान है अपने पास, वहाँ पर मैकेनिक्स लोग काम करते हैं। अगर कोई बोलता है कि यार मुझे रख लो आप अपने यहाँ, मैं काम करूँगा, अच्छा कमाई होगा, मैं आपको और बेनिफिट करा दूंगा, तो मैं बोला ठीक है चलो अच्छा आ जाओ मेरे यहाँ काम। वो कल से मेरे यहाँ काम करने आ गया और वो बेचारा यही बोल रहा है कि चीज़ों को गलत कर जा रहा है, मतलब चीज़ों को ना सीख नहीं पाया है, पहले दिन आया है काम करने के लिए, चीज़ों को सीख नहीं पाया है, और तो क्या उसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे भाई। तब तो मैं यही बोलूँगा भैया काम काज में तो तो कोरा है और कुछ नहीं है। तो यानी कि काम न जानना मतलब उसको काम पता ही नहीं है, उसको काम अभी सीखना है, जब भी सीख जाएगा तब कहलाएगा भैया काम तो जानता है लेकिन अभी तो काम काज में कोरा है, यानी कि काम न जानना। ये हुआ, घुमा के लाया ना यहाँ पर आप सभी को। हाँ सब भाई आप तो बड़े जबरदस्त तरीके से आंसर दे रहे हो, डी ही दे रहे हो बहुत तरीके अच्छे से। चलो आगे देखते हैं अब क्या है।
जो धातु या शब्द के अंत में, लो, जो धातु या शब्द के अंत में जोड़ा जाता है उसे कहते क्या? ये तो परिभाषा है, ये तो आपका परिभाषा है। परिभाषा तो मैं देख के काट देता हूं, आपको पता है कि देख के मैं ऐसी परिभाषा काट देता हूं। आप बोलेंगे कैसे? देखो भाई, समाप्त का शाब्दिक बात किया जाए तो भाई संक्षिप्त होता है, संक्षिप्तीकरण भी बोल सकते हैं, इसके लिए तो इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, इसको काट दीजिए। अव्यय भाई, अव्यय के लिए क्या होगा भाई? ठीक हो गया, इसलिए हो गया, किंतु हो गया, परंतु हो गया, भाई ये अथा, ये सब तो अव्यय के अंतर्गत आते हैं। उपसर्ग हो सकता है या प्रत्यय हो सकता है। मैं तो प्रत्यय के लिए आप सभी से बताया, अभी अभी आप सभी को प्रत्यय के लिए बताया कि क्या करना है आपको। हमेशा जब भी पहचान करना है प्रत्यय की, तो मूल शब्द के बाद मूल शब्द के बाद पीछे का जो भी बचता है वह क्या कहलाता है? आपका प्रत्यय कहलाता है। वही पूछा है, धातु या शब्द के अंत में जोड़ा जाता है, पीछे जोड़ा जाता है, क्या कहलाएगा? प्रत्यय कहलाएगा। उपसर्ग के लिए आगे जोड़ा जाता है, प्रत्यय के लिए पीछे जोड़ा जाता है। इस चीज को भी विशेष ध्यान देंगे। अभी जस्ट बताया ही था, प्रत्यय ही राइट ऑप्शन है आपका डी। सब सही हो। आगे भाई आ गया, आ गया क्वेश्चन आपका आ गया पंद्रह नंबर का कि वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है। हाँ काटता होगा, आप भी काटते होंगे, ये भी पता है। वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, इस वाक्य में से, ये आपका से दिया है, किस कारक की विभक्ति है? विभक्ति नहीं जानते हैं, कोई बात नहीं। विभक्ति का मतलब कारक होता है, कौन सा कारक है? अधिकरण, संप्रदान, करण और आपादान दिया हुआ है, कोई बात नहीं भाई। यहां पर आप ध्यान देंगे कि जब भी आपसे पूछा जाए अधिकरण के लिए, अधिकरण के लिए एक तो होता है में होता है और पर होता है, तो कहीं जिक्र किया है क्या? में और पर तो दिख ही नहीं रहा है, तो आप इसे काट सकते हैं। अधिकरण में में और पर हमेशा लगेगा तो आपका अधिकरण कहलाता है, आपका दिखा ही नहीं काट दिए। संप्रदान क्या होता है? संप्रदान के लिए तो को के लिए होता है भाई, इसके लिए तो को के लिए होता है, इसके लिए तो को के लिए होता है, कोई बात नहीं, को के लिए तो कहीं दिखा ही नहीं, से की बात किया है तो आप इसको भी काटना चाहते तो काट सकते हैं। अब आ गया आपका करण हो गया। करण क्या है? अगर करण है तो क्या है भाई? करण तो वही होता है, इसमें तो से के द्वारा तो लगता है, हाँ लगता है भाई इसमें करण, हाँ आप लोग का सही है, ऑप्शन आ रहा है से के द्वारा, के द्वारा ये आपका आता है किसमें? हमेशा करण में आता है। करण, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, यही से के द्वारा है बेचारा जो आता है, तो यही तो कह रहा है वह कुल्हाड़ी से, हाँ से तो मिल गया, वृक्ष काटता है, अगर से नहीं आया तो के द्वारा आएगा, जरूर आएगा, कुल्हाड़ी के द्वारा या कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है। ऑप्शन की बात किया जाए तो राइट ऑप्शन मिल गया आप सभी को, यहीं पर जाके ये हुआ आपका राइट ऑप्शन।
आप बोलेंगे तो से तो अपादान में भी लगता है। हाँ भाई, मैंने कब मना किया अपादान में नहीं लगता, अपादान में भी लगता है, ये अपादान में भी लगता है भाई, ये अपादान में भी लगता है, ये अपादान भाई से लगता है, लेकिन यह ना अलगाव का बात किया जाता है, अलगाव का बात किया जाता है हमेशा के लिए। जब भी से लगेगा अलगाव की बात किया जाएगा। जैसे कि मैं बार बार बोलता हूं कि वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, मैं छत पर से गिर पड़ा, जब भी मैं दूसरे से अलग होऊंगा, एक दूसरे से कोई भी अगर अलग हो रहा है क्या कहलाएगा? जब भी एक दूसरे से कोई अलग होगा तो अलगाव के भाव में अपादान कहलाएगा। करण के लिए से के द्वारा होता है। राइट ऑप्शन की बात की है तो सी। हाँ सब सही हो, सब सही हो मेरे भाई, सब सही हो। अब चलो आगे, क्वेश्चन नंबर यहां पर आ गया सोलह नंबर। क्या कह रहा है सोलह नंबर? ये कह रहा है कि राम बाजार से चार किलो, राम बाजार से चार किलो आटा लाया, कौन सा विशेषण है? भाई चार किलो तो फिक्स कर दिया कि आटा जो है वह तो चार किलो ही है, ना उससे ज्यादा है ना तो उससे कम है, तो ये निश्चित परिमाणवाचक है या सार्वनामिक है या अनिश्चित परिमाणवाचक है, या आप इन्हें कहेंगे गुणवाचक है। देखिए अनिश्चित में क्या होता है, इसमें तो कोई रहता है, इसमें चीजें फिक्स नहीं रहती, कोई रहता है और कुछ रहता है। भाई जब भी कोई चीजें फिक्स ना हो, जब भी कोई चीजें फिक्स ना हो, ये जो होती है ना फिक्स नहीं होती है, जब भी चीजें फिक्स नहीं होती है तो आपका अनिश्चित परिमाणवाचक कहलाता है। कि अगर मैं बोलता कि आ, कुछ आ, आटा लेकर आया श्याम राम, तो आप यह कहते पता नहीं, तो कोई कुछ हो तो आपका अनिश्चय परिमाणवाचक के अंतर्गत आता है। ये सार्वनामिक और निश्चित, निश्चित के लिए भाई हमेशा चीजें फिक्स होती है, इसके लिए चीजें फिक्स होती हैं कि जो इसका वो परिमाण होगा, जैसे मैं दो लीटर दूध अपने यहाँ लेकर आता हूं रोज, तो ये तो फिक्स हो गया। आज मैंने अपने गाड़ी में पेट्रोल को दो लीटर भरवाया तो ये तो फिक्स हो गया। जब चीजें फिक्स की बात किया जाए तो यह निश्चित होता है। वही कहा है राम बाजार से चार किलो आटा लाया, आटा कितना लाया? चार किलो फिक्स बताया भाई। चलो आप ही के साथ जाएंगे, हम भी एकदम आपके साथ जाएंगे। गुड़ में क्या होगा? गुड़ में तो उसका रंग हो सकता है, उसका अगर कोई अगर रंग मान लीजिए, अगर कोई है आपके पास रंग है कोई, तो रंग है, रंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है और दशा के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, और आपका दशा स्वाद के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। उसका मिठास है भाई, वह बहुत मीठा है तो भाई उसका गुड़ है वह मीठा है, वह बहुत काला है तो उसका गुड़ है वह काला है, तो ये उसकी अच्छी मतलब दशा अच्छी नहीं है, हाँ भाई हो सकती है, तो ये उसका गुड़ है। तो ये आपका था। लेकिन निश्चित में आपको चीजें फिक्स होंगी, तो चार किलो आटा फिक्स है, इसलिए आप यह कह सकते थे सी ऑप्शन राइट है। हाँ अब आ गया सबका सब भाई, जितने लोग हो। हाँ देखिए हमारे जहाँ पर यहाँ पर मुख्य विद्यार्थी जो भी यहाँ पर जुड़े हुए हैं अच्छे लोग भाई, देखिए कुछ विद्यार्थी ऐसे होते हैं जो कमेंट कर रहे हैं, ठीक, कुछ विद्यार्थी ऐसे बेचारे जो अच्छे से पढ़ रहे हैं अपने कॉपी और पेन लेकर, तो उनके लिए भी भाई आज दिल से भी धन्यवाद करता हूँ। चलो आज चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह नंबर पे। सत्रह नंबर ये कह रहा है कि जिन वर्णों को ठीक है, जिन वर्णों को बोलने के लिए स्वर की सहायता लेनी पड़ती है उन्हें क्या कहते हैं? यार ये क्यों आता है, ये तो क्यों आता है भाई? अगर इसका इस्तेमाल किया जाएगा, मान लो अगर मैं लिख दिया स्वर के लिए, ये तो स्वर हो गया, अ आ ये सब अ, ओ ये सब क्या है, ये तो आपका स्वर के अंतर्गत आता है, तो इसका इस्तेमाल थोड़ी किया जाएगा, तो आपका बिना इस, ये तो होगा ही नहीं, ध्वनि कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, तो आप इसे भी काट सकते हैं। समास के लिए भी बताया, समास में तो आपको पढ़ना नहीं है, समास में क्या होता है, शाब्दिक अर्थ भी बताया, उसका संक्षिप्त होता है, संक्षिप्तीकरण बोल सकते हैं। विलोम की बात किया जाए तो आप उसे व्यास का नाम दे सकते हैं। ये सब एक्स्ट्रा आपको याद रखना है, लेकिन पूछा है क्या, जो हो व्यंजन होगा, जिन वर्णों के बोलने के लिए स्वर की सहायता भी लेनी पड़ती है। अगर मैं बोलूं, अगर मैं यहाँ पर अगर केवल लिख दूं, चलो भाई लिख देता हूं, अगर मैं यहाँ पर केवल का केवल लिख दूं, स लिख दूं, ये स जो हाथ लगा हुआ है, स मतलब आधा स है, तो बोलने में तो त्रुटि हुई आपको, लेकिन बिना स्वर के तो आप बोल नहीं पाएंगे, इसको हटा देंगे भाई। आपको अ की मात्रा मिली, आपको अ मिला कि नहीं मिला, तो आपका अब जाके जब भी स्वर की सहायता से बोली जाएगी, जिन वर्णों को बोलने के लिए स्वर की सहायता लेनी पड़ती है, अब तो इसे स बोलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसको आप क्या बोलते, इसको पता नहीं, आधा स थोड़ी होता है कोई चीज। जब भी आपको सहायता लेना पड़ेगा, सहायता भी जब भी मिलेगी आपको क्या कहलाएगी, व्यंजन कहलाता है। बात किया जाए कौन सा सही है, तो आपका सत्रह का सी ही सही है। हाँ, आप लोगों का भी जबरदस्त तरीके से आंसर आ रहा है, मुझे पता है, आज पता है, क्योंकि आज तो रिप्लाई नहीं हो पाएगी, क्योंकि आपको पता है कि मैं आपको लिए क्या कर रहा हूं। कुछ जब आपका एग्जाम करीब होता है तो मैं भी एकदम सतर्क हो जाता हूं, ताकि चीजों को बेहतर रूप से समझा सकूं। क्वेश्चन नंबर अठारह, क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कह रहा है कि यार ये डेढ़ चावल की खिचड़ी, ये डेढ़ चावल की खिचड़ी क्या होती है? हाँ होती होगी भाई, देखते हैं। डेढ़ चावल की खिचड़ी मुहावरे का अर्थ है, तो मुहावरा है भिन्न विचार रखना, तुच्छ कार्य करना, कठिन कार्य, उपयुक्त सभी। ऐसा तो नहीं है भाई कि उपयुक्त में से सभी लगा देंगे, ऐसा नहीं है। आप इन्हें चाहते हैं तो काट दीजिए, जरा सा भी दिक्कत नहीं है। तो जब भी अगर ये डेढ़ चावल की खिचड़ी की बात किया जाएगा तो आपको एक चीज हमेशा के लिए पता होना चाहिए कि जब भी भिन्न विचार होगा, अगर भिन्न आप मान लीजिए किसी के दोस्त यार है, ठीक है, आपके प्रति कोई अच्छा सोचता है, कोई बुरा सोचता है, तो ये तो स्वाभाविक ही बातें हैं, तो हो ही सकता है। तो वही कह रहा है कि डेढ़ चावल की खिचड़ी, तो भिन्न विचार जो भी रखना होगा कि मैं उसके लिए तो यार वो पता नहीं कैसा इंसान है, तो जब भी ऐसी बात किया जाएगा तो आप यह कह सकते हैं कि आप डेढ़ चावल की खिचड़ी पका रहे हैं भैया, आप भिन्न विचार रखते हैं। आपका क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ठीक है भाई, उन्नीस को भी देख लेते हैं आज। हाँ हाँ भाई यही होगा आप लोगों का, यही होगा, ए ऑप्शन ही राइट है, सब लोग को तो सही आ रहा है, सही है वो भाई, सही हो। अब आगे चलो, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस ये कह रहा है कि विस्मय अस्थाई भाव किस रस में होता है। रस संबंधित क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, ऐसा नहीं है कि फोकट का आ चुका है भाई, ये तो आपके एग्जाम में ना रस से संबंधित क्वेश्चन आता ही आता है। तो पूछा है कि ये विस्मय का अस्थाई भाव क्या होगा। अस्थाई भाव तो भाई पूछेगा ही पूछेगा, कोई भी एग्जाम हो आपका। ये हास्य क्या होता है, हास्य के लिए हंसी होता है, आपके लिए कोई भी हंसी का बात किया जाए तो हास्य के लिए हंसी होता है, अस्थाई भाव हास्य हो गया। शांत क्या है, शांत है तो निर्वेद होगा इसका, ये जो होता है ये आपका निर्वेद होता है, ये आपका तो निर्वेद हो गया। ये अद्भुत, ये अद्भुत कहाँ से आ गया भाई, अद्भुत को तो नहीं आना चाहिए था, तो आपको पता चल गया अद्भुत जब नहीं आएगा तो कहाँ जाएगा, आपका चले जाएगा, रिवर्स हो जाएगा। विस्मय का अस्थाई भाव अद्भुत ही होता है। और बात किया जाए, हाँ होता क्या है कि जैसे और बात किया जाए कि ये यार विभत्स क्या है, तो कोई बात नहीं, आपने सुना होगा जुगुप्सा होता है, तो लो लिख दिया जुगुप्सा जो होगा वह आपका हमेशा विभत्स का एकदम अस्थाई भाव राइट हो जाएगा सबके सब। हाँ यही होगा, यही होगा मेरे भाई, यही होगा जो आपका होगा सी, वही आपका करेक्ट होगा, जरा सा भी गलती नहीं है। लो अब तो आ गया जिससे आपको डर लगता है ना रात दिन। बचपन में तो मुझे भी डर लगा था, बचपन में ऐसा नहीं मैं नहीं डरता था, मैं तो ऐसे ऐसे डरता था कि टीचर कोई उठा न दे मुझे, कोई टीचर ऐसे उठा न दे कि भाई उठ जाओ, ऐसे मैं तो डरता था। कि यहाँ पर नवल सुंदर श्याम सरिस की सजत आपको दिया है, सलज नीरद सी कल कांति थी, भैया आपको नहीं समझा, आराम से पढ़ो। नवल सुंदर श्याम सरिस, एक तो एक चीज मिला, खुशी होना है आपको, एक योजक चिन्ह मिल गया, काम बन जाएगा आपका। सरिस की सलज नीरद सी कलल कल क्रांति थी, भाई सी भी मिल गया तो कोई बात नहीं। इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है, अलंकार ही पूछा है, कोई बाहर से थोड़ी पूछा है। तो उपमा अलंकार है या रूपक अलंकार है या श्लेष अलंकार या उत्प्रेक्षा अगर आप बोलना चाहते हैं तो बोल सकते हैं। लेकिन एक चीज नोट करना, हमेशा आपको उपमा के लिए चीजों को ना तुलना की जाती है, उपमा में चीजों को तुलना की जाती है, तो आपको कुछ ऐसा नहीं पढ़ना है परिभाषा के तौर पर। मैं बताता हूं आपको, अगर कहीं अगर योजक चिन्ह दिखे, साथ साथ सा दिखे, सा से सरीस, ऐसा कुछ दिखे ना, ऐसा कुछ दिखे आपसे सा से सी सरीस, या आपको जो भी ऐसा कुछ दिखे तो आप आंख बंद करके भी लगा सकते हो कि योजक चिन्ह तो होना चाहिए, साथ में सा से सरीस होना चाहिए, तो आपका क्या कहलाएगा, हमेशा के लिए उपमा कहलाता है।
अगर उपमा कहलाएगा तो कहीं कुछ है क्या? हाँ, तो योजक चिन्ह तो आपका है यहाँ पर, और सा से सरिस तो कहीं नहीं दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर सी दिख रहा है, तो आप यहाँ पर भी सी दिख रहा है, तो आप यह कह सकते थे भाई उपमा ही होगा। करेक्ट ऑप्शन का राइट आंसर भाई आपका उपमा ही होगा। हाँ, ए ऑप्शन ही होगा, आप सभी का ए ऑप्शन ही राइट है। यहाँ पर ये रूपक, रूपक कुछ समझ में नहीं आया, ये रूपक क्या होता है, रूपक में क्या होता है? रूपक में आपको विशेष नहीं ध्यान देना है, रूपक में आपको योजक चिन्ह दिखेगा, पर आपको इसमें सा, सी, जो सरी सभी आपने देखा, इन सारी चीजों को भाई एक चीज तो करना पड़ेगा, नहीं दिखना चाहिए। आपका योजक चिन्ह दिखे पर सा से सरिस नहीं दिखना चाहिए, ये होता है रूपक की पहचान के लिए। अगर आपको सा से सरिस कहीं नहीं दिख रहा है, योजक चिन्ह दिख रहा है, तो आप लगा के आ सकते हो। अधिकांशतर चीजें आपकी सही होती है रूपक से। श्लेष क्या होगा भाई? श्लेष के लिए आपको ना शब्द एक होता है, श्लेष के लिए शब्द एक ही होता है भाई, शब्द एक ही होता है, परंतु अर्थ होगा अलग। ये अर्थ अलग होता है, अलग बोलिए उसे भिन्न बोलिए, अलग हो जाएगा या भिन्न हो जाएगा, अर्थ भिन्न होता है। ये आपका श्लेष में काम करेगा। उत्प्रेक्षा के लिए दिमाग थोड़ी लगाना है आप सभी को। उत्प्रेक्षा के लिए आपको उत्प्रेक्षा की पहचान करनी है तो आपको एक तो होता है चाहिए भाई मनहु होता है, एक तो मनु होता है, और नहीं मिलेगा तो मनहु मिल जाएगा। आपको पता हो गया कि एक तो मनु होता है, एक तो मनहु होता है, और कुछ जानू भाई जनू लिख दो, कोई दिक्कत नहीं। अरे विचार बनता है तो ज्यों लिख देना, जो इंपॉर्टेंट होता है साथ साथ आपका क्यों ज्यों हो जाएगा, और आप कहेंगे तो त्यों भी हो जाएगा। इन सारी चीजें आपको उत्प्रेक्षा के अंतर्गत मिलती हैं। आप बात करेंगे कौन सा सही है, तो लो भाई आपका उपमा ही सही है। हाँ ए ऑप्शन भाई, ए ऑप्शन सही है। आप बोल रहे हैं ए ऑप्शन, तो ए आप ही के लोग के साथ जाएंगे, ए ऑप्शन आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, उसका भाई नौकरी करता है। अच्छी बात है भाई, कोई तो नौकरी करता है, आपको भी करना चाहिए, ये तो मान के चलना चाहिए कि अगर आप पढ़ेंगे नहीं तो नौकरी कहां से करेंगे। उसका भाई नौकरी करता है, वाक्य में सर्वनाम है, वाक्य में सर्वनाम है, कौन सा सर्वनाम है पहचानते हैं भाई। निजवाचक के लिए देखिए क्या होता है कि कोई चीज अपने लिए होता है। जैसे अगर मैं बात करूं, खुद मैं बात करूं, खुद के लिए बात करूं, तो ये चीजें क्या होती हैं, मुझे चाहिए कोई चीज, तो ये तो अपने लिए बात कहता है। निजवाचक के लिए अपने लिए होता है कि मैं अपने काम स्वयं कर लूंगा, या अगर आपको अपने भी दिखता है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर अपने भी दिखता है मतलब निजवाचक मतलब अपने के लिए बात किया जाता है। ये निश्चयवाचक अभी बताया कि चीजें इसमें फिक्स होती हैं कि यह घर मेरा है, यह वह उसका घर है, ऐसा तो होता नहीं, यह पेन मेरा है, वह घर मेरा है, ये सब सारी चीजें मेरी है, चीजें फिक्स होती हैं।
ये पुरुषवाचक और संबंधवाचक में आपको कंफ्यूज करेगा, तो कंफ्यूज होना नहीं। संबंधवाचक में संबंध दर्शाया जाता है, एक तो होता है जो, एक तो होता है भाई सो। भाई संबंधवाचक में क्या होगा भाई, जब संबंधवाचक में एक तो होता है जो, एक होता है सो, आपका ऐसा होता है। एक तो होता है जो और दूसरा होता है आपका सो। भाई ये तो संबंध दर्शाएगा, तो और कुछ तो होगा नहीं, या जैसा वैसा जो सो संबंध दर्शाएगा। पुरुषवाचक ही बचता है, लेकिन पुरुषवाचक तो लगाना तो है। ऑप्शन आपका ये जो है सी राइट है भाई, सी राइट है, लेकिन हमें ऐसे तो छोड़ना नहीं है, पुरुषवाचक को हमें ऐसे छोड़ना नहीं है। ये ऑप्शन तीन अगर हो नहीं सकते तो आपका एक ऑप्शन तो राइट है, ऐसे तो पकड़ में आ गया, लेकिन ऐसे तो छोड़ना नहीं है ये पुरुषवाचक को बेचारे को। उसका भाई नौकरी करता है, उसका किसके लिए इस्तेमाल किया जाएगा ये पहचानते हैं, उसका होता है क्या होता है। नहीं, आपको पुरुषवाचक अगर पढ़ना है तो आपको थोड़ा सा भाई धैर्य बनाना पड़ेगा। पुरुषवाचक बार बार अगर ये सब नहीं पूछता ना पुरुष, इसमें देखिए इसमें आपका इंपॉर्टेंट यही है, आपका पुरुषवाचक ही इंपॉर्टेंट है। पुरुषवाचक के लिए करना क्या है मैं बताता हूं। एक तो इसमें होता है उत्तम पुरुष भाई, एक तो होता है मध्यम पुरुष होता है, एक तो होता है उद्धम उत्तम, एक होता है मध्यम, और साथ साथ एक अगर आप देखेंगे तो अन्य पुरुष होता है। चलो ये तो होता है आपका अन्य पुरुष होता है। उत्तम के लिए अपने के लिए बात किया जाता है, जैसे कि यहां पर अभी लिखा मैं और आपका खुद, भाई खुद हो गया, स्वयं हो गया, कुछ भी हो गया, ये आपका अपने लिए इस्तेमाल किया जाता है। मध्यम के लिए जैसे कि आपसे बात की जाए, जैसे तुम, तुमसे, ये काम ना जो है तुमसे नहीं हो पाएगा तो ठीक है आप ही कर लेना, ये आपका मध्यम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अन्य क्या लिया, अन्य मतलब, अन्य का मतलब ही होता है तीसरे के लिए, मतलब कि वह, भाई वह, यह, ये सब चीजें कहाँ आती, वह, यह, वे सब मेरे लोग हैं भाई, उसका जो है उसका भी लिख सकते हो इसमें आप, उसका भी इसी में आएगा, उसका, वह, उससे, तो आप तो अब तो जा सकते हो उसके साथ, कभी ऐसा फंसाने के लिए दिया जाए। अगर पुरुषवाचक को ऐसे हटा दिया जाता और अन्य पुरुष ला देता तो कंफ्यूज हो जाते, पूछता तो आप कहते क्या होता है, तो अन्य पुरुष यही होता है जो आपको अभी जस्ट बताया। हाँ, ऑप्शन सी ही सही होगा, आपका राइट है। अब आगे चलो क्वेश्चन नंबर बाईस। क्वेश्चन नंबर बाईस क्या कहता है कि निम्नलिखित में से अव्यय है। ठीक है भाई, अव्यय क्या होता है ये भी समझ लेते हैं। अगर अव्यय की पहचान करनी है तो कहीं अगर आपको ठीक दिख जाए, ये ठीक होता है, और दिख जाए साथ साथ अगर इसलिए भी दिख जाए, इस आपका इसलिए होता है, अगर इसलिए दिख गया, तथा दिख गया, अगर तथा नहीं दिखा तो परंतु दिख जाएगा। ये सारी चीजें जो होती है ना वह अव्यय के तौर पर जानी जाती हैं। तो आप कहेंगे कि अव्यय इसमें है कौन सा भाई? अगर अव्यय तो प्राचीन तो हो ही नहीं सकता, मोटा तो है ही नहीं, गरीब तो बेचारा हो ही नहीं सकता। आपको क्या मिला अव्यय के तौर पर? केवल डी, केवल डी ही ऑप्शन है अव्यय, और कुछ भी नहीं है, क्योंकि अव्यय जो होता है यही सब चीजें होती हैं, ये सब सारी चीजें आती हैं अव्यय के दौरान। तो ठीक है, आगे चले भाई, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अब बात करते हैं तेईस नंबर पर। देखिए तेईस नंबर को हमको ध्यान समझना है, आप सभी को भी ध्यान से समझना है कि पढ़ना पहले धीरे धीरे कि आपका ये जो लिखा है कर मुरली उर्माल, आपको दिया अल्प विराम, फिर दिया है शीश मुकुट कटी काछनी, ठीक है भाई, और बसो बिहारी लाल, फिर आपको अल्प दिया हुआ है यही बानक मोस मन सदा, ऐसा है। समझते हैं इस पंक्ति में छंद क्या है। छंद नहीं पढ़ा है तो कोई बात नहीं, अगर आपने छंद नहीं पढ़ा हुआ है तो घबराने की आवश्यकता थोड़ी ना है आप सभी को कि आप घबराना शुरू कर देंगे। देखो भाई, चौपाई में तो होता है सोलह होता है, संख्या जो होगी सोलह होगी, लेकिन ये सोरठा में क्या होता है? सोरठा में तो भाई वही चीज होता है जो आपको पता होना चाहिए कि सोरठा में क्या होगा। अगर यहाँ पर एक लिख दूं, यहाँ पर एक दो और एक तीन होता है, साथ साथ यहाँ पर चार होता है, कोई बात नहीं भाई, चार भी लिख दिया आप सभी को। ये देखिए ध्यान से देखेंगे छंद कभी नहीं गलत होगा। एक दो तीन चार। आपकी जो पहली लाइन होगी, अगर ये सोरठा की पहचान करनी है तो इसमें पहली लाइन ग्यारह होनी चाहिए, दूसरी चौथी तीसरी आपकी ग्यारह होनी चाहिए, ये आपकी दूसरी कितनी होनी चाहिए भैया? तेरह होनी चाहिए, और आपका ये चौथा भी तेरह होना चाहिए, तो जाके क्या कहलाएगा? सोरठा कहलाएगा। तब जाके आपका सोरठा कहलाएगा। पहली लाइन आपकी ग्यारह की, दूसरी लाइन तेरह की, तीसरी लाइन फिर ग्यारह की, चौथी लाइन फिर आपकी तेरह की होनी चाहिए, तब जाके सोरठा कहलाएगा। ठीक है, एक तो आपने देखा, आपने अगर आपने छंद नहीं देखा तो भाई देख लो। एक से आप अभी शुरुआत में बताया कि एक तो होता है लघु होता है, लघु होता है स्वर होता है, एक तो होता है दीर्घ स्वर, एक तो होता है लघु, एक होता है दीर्घ स्वर्ग। दीर्घ स्वर में क्या होगा भाई? लघु स्वर वही होता है जो छोटा छोटा रहता है, यानी कि छोटा अ होता है, छोटा ई होता है, छोटा उ होता है और री होता है। ये सब सारी चीजें आपके क्या होते हैं? ये तो लघु होते हैं। स्वर में आप सभी को बताया स्वर की मात्रा होती है ग्यारह होती है, चार तो आपने काउंट कर लिया तो आपका सात बच गया। आप बोलेंगे सातों को लिख दीजिए, तो लिख देता हूं भाई। यहाँ पर जैसे बड़ा आ हो गया, बड़ी ई हो गई, और बात करेंगे तो आपका बड़ा उ हो जाएगा, <clears throat> और बात करेंगे तो ए हो जाएगा, और बात करेंगे तो ओ हो जाएगा, औ हो जाता है। तो यही तो मैं अभी तक बताया, एक दो तीन चार पाँच छः सात। आप ऐसे याद करो, या आपके लिए जुगाड़ बताया कि अगर आपको चार पता है तो जो बच गया आपको सात, वही आपके इसमें हो जाते हैं। देखिए आपको हमेशा एक जुगाड़ ये है आपके लिए, दिमाग पे हमेशा सेट कर लेना, जब भी लघु का मतलब होता है एक बार, लघु का मतलब होता है एक बार और दीर्घ का मतलब होता है दो बार। ये आप चीज ध्यान देना। इसके लिए सिंबल ऐसे होता है काउंट करने के लिए, इसके लिए ऐसे होता है। तो हमें जब भी अ छोटा छोटा ए की बात किया जाएगा तो एक बार काउंट करेंगे, और जब भी बड़े बड़े की बात किया जाए, भाई बड़े लोग तो बड़े लोग हैं, तो बड़े बड़े लोगों के लिए दो बार मिलेगा उनको मौका, आपके लिए तो एक ही बार मौका मिलेगा। तो पहचानते हैं इसमें, इसमें क में क्या है, एक बार लिखा है दो बार, भैया इसमें तो क में अ की मात्रा है, फिर र में अ की मात्रा है, तो ये हमारी लाइन क्या कर रही थी, इसमें एक बार काउंट करना है, तो एक बार काउंट कर लीजिए, एक दो, आपका ये कितना है भाई, ओ की मात्रा है, तीन चार, अब ये तो, अब बड़ी की मात्रा आ गई, चार एक पांच एक छह, छह हो गया, और ये हो गया सात, ये आठ, अब इसमें दो बार नौ दस ग्यारह, क्योंकि अब ग्यारह मिल गया तो ग्यारह ही बोला था कि पहली लाइन में ग्यारह होगा तो मिल गया। अब दूसरी में लेकिन तेरह होना चाहिए, दूसरी में आपकी तेरह होना चाहिए, तो काउंट कर लो। इसमें तो आपको बड़ी की मात्रा है तो बड़ी वाले में दो बार काउंट करना पड़ेगा, एक दो तीन चार पांच छह, भाई छह मिल गए आपको। अब इसमें सात एक बार, आठ नौ एक बार और दस, इसमें एक बार ग्यारह, इसमें दो बार बारह तेरह, लो भाई आपको तेरह भी मिल गया, तो आपको यहाँ तेरह भी दिखाई दे रहा। तो जाहिर सी बात है ऊपर ग्यारह तो नीचे भी ग्यारह, इधर तेरह तो इधर भी तेरह होगा। सोरठा आपका सही है, सोरठा आपका सही है। आपको अगर कोई भी ऐसी पंक्ति दे तो आप काउंट कर लेना, आप काउंट कर लेना ऐसे ही गिनकर कि लघु के लिए छोटा छोटा ई और री के लिए हमेशा एक बार काउंट करना, और जब भी बड़ा बड़ा आपको दिखे मात्रा तो दो बार काउंट कर लेना, आपका रिजल्ट आपके सामने होगा। अब चलो आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर यहां पर आया है चौबीस, क्या कहता है कि निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी की दृष्टि, मतलब यार शुद्ध वर्तनी बताना है कि यार अंतरराष्ट्रीय लिखा है। भाई देखो मेरे यहाँ तो क्या है, एक इंटरनेशनल हवाई अड्डा है, तो वहां पर तो मैं बचपन से देख रहा हूं, वहां पर लिखा था ना कि अंतरराष्ट्रीय अगर लिखना है आप अगर आपको, तो मैं तो देखा था भाई वहां पर जो अंतरराष्ट्रीय लिखा था तो वो तो इस प्रकार से लिखा गया था। अगर आपने और किसी प्रकार से देखा होगा तो वो बात अलग है, मैं तो अंतरराष्ट्रीय ऐसे ही देखा था, तो अगर कहीं ऐसा दिख रहा होगा तो जाहिर सी बातें सही होंगी। तो अंतरराष्ट्रीय तो नहीं होता भाई, अंत नहीं होता, ऊपर लगता है, ये भी नहीं होता। ऑप्शन सी ही राइट है, जरा सा भी गलती नहीं, क्योंकि यही अंतरराष्ट्रीय जो है ये आपका सही होता है, क्योंकि आपने पुस्तक में देखा होगा या फिर कहीं और देखा होगा, बात अलग है, लेकिन होता यही हो।
यहां पर दिया है ट्वेंटी फाइव की चंद हसीनों के खतूत। लो भाई, चंद हसीनों के खतूत, आपको उपन्यास के लेखक कौन है? अज्ञेय हैं या उग्र हैं या रुद्र हैं, अस्क हैं, कौन सा है? देखिए हाँ, ये देखिए अंतर्राष्ट्रीय जो है ये आपका राइट है भाई, यही होता है, इस चीज को विशेष ध्यान देंगे, लिखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आप ये चीज जान लो, ये पच्चीस ये कह रहा है कि चंद हसीनों के खतूत के जो उपन्यास लेखक हैं वह कौन से हैं। तो अगर आपने देखो भाई अज्ञेय तो नहीं है, अज्ञेय नहीं है भाई, अगर आपने उग्र की तरफ गया, अगर बी ऑप्शन, हाँ बी ऑप्शन ही राइट है। क्यों, मैं बताता हूँ, इनका नाम जो होता है ना, मैं बताता हूँ क्या है। देखिए भाई पांडे जी हैं भैया, ये पांडे जी जो बात होते हैं ना, पांडे जी, ये पांडे जी हैं भैया, बेचन जी हैं, पांडे बेचन जी हैं भाई, कोई बात नहीं, पांडे बेचन जी हैं। और इनके पूरा नाम ले भाई शर्मा भी लगा लेते हैं भाई, कोई बात नहीं, लगा लीजिए, आप लगा लीजिए पांडे बेचन शर्मा। अगर आप इतना नाम नहीं कहना चाहते हैं तो कोष्टक में आप उनको ये भी कह सकते हैं कि उनका नाम उग्र के नाम से भी जाना जाता है, ये आपका हो सकता है। इतना अगर उनका इतना तो उसको वहां लिखना नहीं है, तो आपको क्या करेगा, उग्र ही देगा, ताकि आप उग्र को लिख सको। राइट ऑप्शन की बात किया जाए तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट है। तो ऐसे ही मुलाकात होगी आपके अगले क्लास में। ये हमारा अभय बैच है, आपको पता होगा, ठीक इसी प्रकार से समझना था। मुलाकातें ऐसी होती रहेंगी, तब तक के लिए हाय बाय होता रहेगा। और आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है, उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए बैच चलाई जा रही है, स्पेशल चीजों को भी ध्यान से देखेंगे आप। हाँ आज के लिए इतना भाई, आज के लिए इतना ही बस करते हैं। हंस के मुस्कुराहट लगातार रहिएगा, हंसते, हाँ हंसना ही है आपको, हंसते मुस्कुराते रहेंगे तभी तो आएंगे पढ़ने यहाँ पर। आप सब आएंगे तभी तो कुछ होगा। आप जब पढ़ेंगे नहीं तो करेंगे क्या? आपने अपने जीवन में अगर पढ़ाई नहीं करेंगे तो क्या भाई, शिक्षा ही एक ऐसा शेरनी का दूध है, जो पीता है वही दहाड़ता है, दूसरा कोई थोड़ी ना दहाड़ेगा। अगर अभी छंद से क्वेश्चन आया, जो बताया होगा वो तो वही दहाड़ेगा ही ना, जो भाई जानेगा वही। तो शिक्षा आपको अपने जीवन काल में कभी भी नहीं छोड़ना है, क्योंकि यही एक ऐसा है जो आपको सही जगह पे लेके पहुंचा देता है। ठीक है दोस्तों, नमस्कार, मैं विकास विश्वकर्मा अगली क्लास में आप सभी का स्वागत करूंगा। तब तक के लिए लगातार हंसते मुस्कुराते लगा। ठीक है, thank you भाई, thank you.